जानकारी के लिए बहुत अच्छा अच्छा पर उच्छा जो वर्मादी को चेर की थी अच्छा पर उच्छा पर उच्छा पर उच्छा के लिए बहुत कथोर कोई चाहिए तो परिक्षा के लिए सुर्चा को बेजा लगें उता हुँ मैं के बुधी कितनी है हनुमान में देख लो बल तो है पर अंकुदी है के नहीं सो हमने पढ़ा उनथीस मच्छलोप अनंतस्चास्मी नागानां बर्न यारसाम हम पित्रिड्याम अर्यमा अस्मी यमस सैयमताम अस्मी और अब हम पढ़ रहे हैं पुधी के पुत्र दाइते हैं और दानों के पुत्र दानों के पुत्र दानों कोंते हैं कुंति के पुत्र पांचों कुंते हैं एक नहीं पांचों ही कुंते हैं तो यह पहले मा के नाम से बेट्रों को जाना ज्यादा है ऐसे लगता है पिता के नाम से भी है लेकिन मा के नाम से ज्यादा है तो यहां प्रवपाजिक ने दाइत्या कहते हैं दिति के पुत्रों का और उन में मेरी विभूति प्रलाद है। क्यों मेरी विभूति है। कि सुमर्ण भक्ति का आचारी है। उसका मेरे उपर कुर्ण विश्वास है। शर्धार की मूर्दी मानस्वरुख भग्वान के सुमर्वक्ति का आचारी है। सबको संयम में रखुआ हूं कि मैं काल हूं। और वो तो ठीक है गरुद का भी हो गया। गरुद जी एक कथा है के अम्र तकर मिल जाए तो सांग की माता को किसी ने बंदी बना के रखा जाए। गरुद नकाँ में लाके पिलाउंगा। सांग को जेन का यूटूप। तो ये अम्रत लिया जाए था गरुद। जब अदर्ति गरुद अम्रत का कालिश यह देवता उस लिया जाए था और ये हमारे काली देय का विर्क्षन इसके उपर बैठा था। तो ये काली देवाला विक्ष अम्र हो गया कि क्योंकि अम्रत इसके उपर कलश के साथ बैठा था। तो भरवान ने इस काल्य करने के लिए उसको कहा कि क्या वर्दान कुछ मांग लोगी। तो उसने कहा कि मुझे कि मैं अम्रत पांग करम और अम्र हो जाओं और मुझे आपके महान बनने का आश्रवाती थी। तो असल में कथा तो सांपों के बीच में और इसके बीच में जगड़ा था। तो गरुण की अम्रत ले आये थे। तो भगवान को उनकी सामरत और शक्ति के उपर बहुत अच्छा लगा और वर्दान में उनको अमरता और अपने वहन बनने का आश्रवाती है भगवान मिश्ण में। प्रड़ा जी लिखते हैं दिती के आथ। दिती और आधिती दो बेहने हैं। दिती शब्द का आथ है जो टुकुड़े टुकुड़े करते हैं। इसका मतलब ठंड ठंड करें। और आधिती का आथ है जो सब को जोड़की रखें। तो आजेतिय के पुछी सभ्रणवी की शब्ल का अर्थ ऐसी है और दृद धंध वह इसका अर्थ है तोड़ना यजा मिलाना तो जो देवता हैं जिती και पुत्रों अनुको साथ लेचलते हैं दिद्धि के पुत्र सब को खंड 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 और आदिद्धि के पुत्रों को आदिद्धि के पुत्रों को आदिद्धि के पुत्रों को दिद्धि के कहते हैं और दोनु का बाप एक है, स्टर्चिन, और दोनु एक उसे दढ़ते हैं और उन दोनु के जगड़े के बीच में भी शांत रहे वो कश्चिम, दोनु के बीच में शांत रहे ये कश्चिम की बहुत बड़ी उधारता है, जो नास्तिक क्यो है? भगवान को नहीं मानते हैं, धेवताओं की पुझा करते हैं, ये सारे ड़ी जो है, ये ब्रह्मा को करते हैं, शंक्ता को करते हैं, पर तो भगवान के दोड़शी है, इसलिए नास्तिक है, प्रनाज दायत्यूं में जनव हुआ फिर भगवान का बच्पन से ही भाहन वाक्त था और उनके अज़र जो भक्ति के लक्षन है भगवान स्री पृष्ण की लिपूँदी। सब को संयम में और नेम में रखने के लिए बहुत से साधन है परंतु काल ऐसा शक्ति शाधन है इस जगत के सब चीजों को समय के साथ जीरण करके समाफिष कर देचा है तो काल भवान की विभूती है। इसे काल भवान का स्वरूख स्वरूँदी बहुति है। भवान के जाएंगे क्याद है का अस्मी में काल हौँ। लोग के खचाय प्रृदव तो यह क्षाय करने के ही आए हूं। तो काल भवान की विबूती है और पशू में शेर अपने वीर्ता और क्या कहा जाए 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 बयान गुन के कारण राजा है और गरुड पक्षू का राजा है जो अगवान विष्णू का मान भक्त है एक गरुड ऐसा वेष्णू है जो मासारी है अनि मार्ण करता है क्या करें करो हुज़ कर दो तो उसका गुज़न ही है अई इक ती सो श्रो पवन पवकाम अस्मी रामशत्र बरता माम जसान पक्रस्चास्मे और पवित्र करने वाले और तीवर गती से चलने वालों में नहीं हुआ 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 है देखे नहीं मेरी विभूती वायु है राम शाष्त्र घ्र्दाम शाष्त्र धाजियों में मैं राम हुआ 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 है यह राम भृभु नदन परिश राम का सोच्च के हुआ है तो इस राम को परुसराम माना गया है, जसाना मकर मतलब जल जरो में, मैं मगरमच हूँ, मगरमच मकर मेरी विभूती है, जल जरो में भगवान की विभूती है, मकर, श्लोटसाम अस्मी जान मी, जो शरीताय जलती है नदियां, उस में भगवान के ते मेरी विभूती है गंग जान भी गंगा का नाम है, गंगा का नाम जान भी क्यों है, जान रिशी की मुत्री के रूप में जान ने प्रकट किया, पी गया था पूरी गंगा को पी गया था तो फिर भागी रथी की प्रात्रा करने के पे उसने, तो गंगा जब गंपोत्री से उतरती है तो उसका नाम है जमाति भागि रती काहते हैं और यूँकि चतिय इसने गंदाख गंगा का मतलब चन्ने वाली जो बैती रहे और विश्नु पदी कहते हैं कि विश्नु के चन से लिकलती है सुर्ष सरी कहते हैं सुर्ष सरी क्योंकि देवताओं के लोग को पमित्र करती हुए आती है और जहान भी कहते हैं कि जहान पुली सुभी ने पुद्री के रूप में उसको उपर कज़ किया। ऐसे गंगा जी के और भी बहुत नाम है। वागी रति उसको लाया इसके वागी रति। और फरसुरा आवेशा अता है रगवान का। छक्ति आवेशा होतार इसकी रगवान की विवूति है। रोजे फरसुरा या रगवान से रामचातर होता है। क्या परसुरा उने क्या किया। मैंन्स निए जो बताया ने देख लेकिना ज़ेकर राम है उसके वही राम है तीन प्रहुपादी से कि बढ़र तीन राम है बल राम पंस राम ये तीन राम है, अब कुछ सा राम किस शान के ऊपर में सका सुचना है तो बराम मिक ऐसे जब शहत्ततद है हो भी तो घदा गैजातनों कि सबसे स्रेस्ट देवी फिरारह। परंट विश्वनाच क्तितके पांग क्यादक काते हैं कि위 मिशनु तत्मू रामदी भी विश्शनु तत्मू है और बराम भी तो है ही यह शक्ति आवय शक्ता है यह जीव है, टक तो जीव है, पर अंतो भगवान ना इसके अपनी शक्ति डाल दिये पुर्फ्राम में, इसके यह भगवान की विवोटी है, तो यह पावुपा जे क्या लिखा है, देखते हैं, मेरे सामने को अभी यह है। जीव है, वो भी शक्ति अवेश अवतार है, जैसे बहुत से शक्ति अवेश अवतार है, शक्ति अवेश अवतार हो होते हैं, जिनका वेखुन में अपना धाम नहीं होता है, जिनका धाम है, वो नित्य अवतार है, तो यहां जो दिखा है के राम क्यों नहीं कहा है, इस राम क वो तो है वश्नु कत्तो ऑंड होडना परлив जीव में विश्नु कत्तो ही एक परद जीव है कर तो धीव है यह करद जीव अविश्बि विश्टिय आ से वामनद शीव में शेड़ आ राया था हँ ? हाँ वामनद वैसे दद श किला है ? अब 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 यहां दिखा पदम पुराण नि भागता न्म्ट्द behavior हमने परश्राम की आपको कतब आप Alexandra कहते भी मिन्द परश्रा मंदेख उजिसको चक्ति अव Kent El खावतार कहते है तो ये शक्तियवेश के लिए इसका वर्ण ऐसे किया है। भागविता अपन तो लगु भागविता मत अपने रूप गोश्वामिता उसमें लिखाए है। जब जीव के अंदर तगवान की ज्ञान शक्ति या कोई और शक्ति का अवेश होता है। तो उसको शक्तियवेश अवतार के लिए। केते जी तरी प्रवपा शक्तियवेश अवतार के लिए। जी तरी प्रवपा शक्तियवेश अवतार के भागवान ने भागवत के पत्यार की शक्तियवेश अवतार के लिए। यह विजह इस प्रकार की मचली और नतियों में में गंगाम, कवपाजी लिखते हैं, मकर को शार्क लिखा है, यह एक बड़ी भारी मचली होती है समुदर्ण में, यह भायानक है, बदिश मचली, दिवराम के उतार कवपाजी निखा है, तो यह परचुराम है, ऐसे चकरवति पाद नमकुर्ण करें, साक्रानाम आद्रंतस्या, बद्याँ चयवाम अर्जना, अध्यात्म विध्या, विध्याना, बद्याँ अध्यात्याना, बद्यात्ना, साग्रा नाम, सर्व का नाम जब क्या है, और सर्व का क्या है, सिर्ष्टी करना, दगवान विष्णु का सिर्ष्टी, तो सिर्ष्टी है उसका आदी अंतौर मध्यमें। और फिर है, ग्यान जो है, अध्यात्म विद्या विद्यायन, जो ग्यान है, उसमें मैं जो आत्म विद्या है, वो मेरी विपूती है। ज्यान की अंतरगत आत्म विद्या में लिपूती है, और वात परदता मस्थी, आपउसमें जो बातीच करनी है, उसमें वात होता है, वितुंद होता है, और समवाद होता है, समवाद तीन हैं चबुरत, विवाद तो भिगरा हुआ वाद है, संभाद के विपरीद विवाद हो गया है, विदुन्द, वाद और एपोर्शम ने, ये तीन प्रकार का संभाशम होता है, विवाद नहीं है, दूसरा शक्र, मेरे गीता में दिखा है, जबाद में वाजाएगा आ गया, तो वाद में हूँ, जैसे भगवदी का संभाद है, तो वाद की परिवाशा है, जहां श्रिश और गुलू में बात हो, परमसत्त को जाना चाहिए, तो ऐसी चर्चा को वाद के रहे हैं, या तो श्रिश उन्मत है, भगवद तक्रों को जानने के लिए आपस में बात सीथ करे तो उसको वाद के रहे हैं, और दूसरा, मैं आपसे बात करना हूँ, आपकी बात कुछ सुनने को तयार नहीं है, मेरी बात ही आपके ओपर धोब रहा हूँ, तो ये इसके लिए शम्द एक और है, जो दो तीसरा शम्द है कि कुछ सुनने को तयार नहीं है, अपनी बात करे तो यह कभी भी लान नहीं ठेहें। वाट करने के तीन संस्क्रित प्रोड में हुंके लिए थीने शब्दे द intुद्र प्नि सरक्राइब्धाये। जब् जब्त पर जब्त कहना है। जब्त अनके लिए इन दूढ़ें। ऐसे माने लिए विल्पुल नहीं और वित्वण का वदलब आपको हराना ही है, चाहे कोई कारण हो ना हो, कोई तरट हो ना हो, आपको हराना ही है ये वित्वणुण। तो तीन नाम अब याद होगा है क्या? वाद, वाद, जलप और वित्वण। ये तेन समभाशन के नमूने हैं उसमें भागवान के वित्वधिवाद है जो गुरू और शिष्य अत्वाथ जो उनलत भक्त भगवत्तत्म के ऊपर चर्चा करें और कि प्रकर्थी में जिस चीज से जो कुछ प्रकर्थी में बना हुआ हुआ है दग्रण हजए स्वर्ग का मतलब प्रकर्ठी आई तो प्रकर्ठीमें जो पुछना हुआ गया माथत्ट्व से। वेरी लिभूती में यह चगश्दरवती पात क्युत्त है। और 20 मं श्णोप में भश्दम क्या कहता है। अहां हाद इसमंद्यम्छ बहुताना मद्न वचलुू HERE!! अब देखो ये वीशमेश слोप में और इसपंद्ля अंतर क्या है वहां भी ये लिखाई या भी ये लिखाई वहां है जीवों ॉका भध्र ऍद्द्लिया और ये सिस्थी आ ये बोतिक सर्ष्टी का और जीव सर्ष्टी का अब दोनों में हंतर ये हो गया 20 में शोप मैं देखिए तेमों तरह 20 में फोलाँ अहाम आदिश चा मध्यब चा भूता ना मंत एवचा ये है जीव के लिए और ये जो शोप अब हम कर रहे है ये है गोतिक प्रकृति के लिए जो मात पत्व से बनती है तो दोनों का ये अंतर समझने आया है या डोनों का अधिक सर्ष्टी की बात हूँ है जीव की बात अब एक विद्धियां में में क्या हूँ अब कुन सी विद्धियां आपको कितनी आती है गुरुपुल पद्धि में भारत में अथारा विद्धियां पढ़ाये जाती थी तो एक श्लोक लिखाये विष्णु पुराण का अंगानी वेदास चत्वारो मिमाहा मिमांशह न्याह विष्ट्रशह धर्मशास्तं पुराणंच विद्धियां एक श्लोक लिखाये जात प्रकार की विद्धियां है विद्धियां कितना विद्धियां के सुनु शिक्षा पहलाँ में शिक्षा दूसरा है चंद जैसे भबत की था कौन से चंद में है मुख्य कौन सा चंद है हनुष्ट्व और भी चार चंद से हमने पहले परादा चंद में मुख्य के मंत्र में कौन सा चंद कौन से मंत्र में इसका भी बड़ा आखना भाव होता है के है अपने उक्तेशा सामाइं टुपड़ाएं रिषा हैं गरणकमंजरी चंद है नि 파ुशidir तो यह चंदों का व्यान भी जिनको सीखना है वो सीख सकते हैं तो यहां आपको छे जो छे अंग कौन से हैं वेलेगे शिक्षा, चंद, व्याक्रम व्याक्रम तो यह हो गया न ग्रामत तो तीन तो यह हो गए निरुप्त डिक्ष्णरी मना और जोटिश जोटिश शास्तक और कल्प कल्प मतलब जो यद्यादिवे रिच्वन्स होते हैं करम पानि यह वेदूं को इसको कहते हैं वेदांग वेदूं के च्रियंग है क्या नाम दुबारा बोलूं किया शिक्षा शंद व्याकरान निरुप्त जोटिश और कल्प मिमानशा और नयाय यह दोवर शास्तक हैं मिमानशा और नयाय एक गोतम का नयाय है और एक नयाय जो हम मानते हैं वह वेदांग ज्यासदेव का वह नयाय का रहता है और धर्म शास्तर एक शास्तर धर्म है फिर पुरान है यह सब मिलाकर चौदा प्रकार की विद्या हैं तो इन चौदा प्रकार की विद्याओं मैं मैं हात्म ग्यान हूँ मेरी विभूती है आत्मा का ग्यान है यह ग्यान मैंसे मैं कौन सा ग्यान हूँ आत्म ग्यान हूँ यह ग्यान कहा है वेदांत में है और उसमें चार अध्या है इसको चत्रलक्षा चत्रलक्षानी विद्या करते हैं वेदांतर सूत्र में चार अध्याओं को चत्रलक्षाना विद्या करते हैं वो परमात्मा और उसके जो पाथ्याओं का वर्णन करते हैं तो इसके पहले अध्या में ब्रह्म का ग्यान है दूसरे अध्या में शास्त्रों में जो मत्वेद हैं शास्त्रों में जो एक दूसरे के विपृत है उसका समन्वे किया गया है तीसरे अध्या में साधन ब्रह्म की प्राप्ति का है और चोट्रे अध्या में प्रह्म के से प्राप्त होता है इसलिए आत्म विद्यकात ही है तो यह चार अध्याओं में यह चार प्रकार का वर्णन है पहले अध्या में क्या है वेदु का विशे ब्रहमद है, दूसरी अध्या में जो एक जैसे मा आज मी कहें के आँखें बंद भी रखता है खोलता भी है, जैसे भरवान विश्टु के लिए सहसर नाम में एक्षितो के निमिशन अमिनिशन, अनिमिशन, निमिशन का पत्व आखें बंद करना, अनिमिश और अनिमिशन का बंद भी रखना है, तो अभी एक उसरे के विप्रीट है, जो आखें बंद रखनेगा, आखें बंद करने के सही है, तो इनका समन वे करने के लिए जैसे बिए एक अध्या है कुछा, जैसे भरवान विश्टु के आखें बंद कभ रखते हैं, जब किसी का दोष नहीं देखना होता है। और खुली कब रखते हैं जब किसी के अच्छाई को देखना है। फोटी अच्छाई को भी नहीं होते हैं। जैसे पूतना आई तो भगवार ने आख रखन करते हैं। क्योंकि अभी दोष नहीं देखना है। इसकी अच्छा ही कोई देखना हूँ, ये दूद्दुना ने आई है तो इसको माता की गभी देना हूँ, और जब दुरूपती ने भगवान के खुली पे पट्टी मादी तो छोटा सा नाम भादे के खुली आम से देखा, इसका रेन उताम मापड़ेगा सारी करने पड़े, समय आने को बन, तो भगतों के के गौन को सेवा को छोटी सेवा को भगवान देखते रहे, कभी नहीं भूलते हैं, और भगतों की गर्धी को रखेमंद करने देखते ही नहीं, सुनते ही लिए। तो ये दोभ इक दुसरे को विपृत हैं, पर अंदोनों का कैसे संपनने है जिसको ब्रह्म प्राफ्त हो गया उसका लक्षम है तो ये चार आधिया आत्मविद्या है जब दो व्यक्तिां आप सम्भाशक करते हैं या जिसको… प्रती वाद, वाद, पर्ती वाद, पर्ती वाद कहते हैं जनरली तो इसमें तीन है शम्निया लिखे हैं वाद, जलप और वित्रण ये तीन प्रकार के तरक वित्रप होता है। इसको जलप खेते हैं। तो जलप क्या है। आप अपनी बात को ठीक है। तो एक वित्री यहां हमारे पस कांसी डिबेट ने से हो। बगवान है कि बगवान नहीं। वह ना कर है ये साका है। तो साकार वारे सारे शाथ से साकार का प्रमान से। निराकार वारे सब निराकार का प्रमान से। और दोनों कहेंगे हम जीतना चाहते है। जब ऐसा बात हो तो उसको जलप कहते है। और जलप से कोई निरना नहीं निकलना। तो हमें दगड़ा चलता ही रही है यह अभीज़ शत्म नहीं हो यह निराका शाकार अभी लड़न है प्रवपात एक टाज प्रेव निखा आया है आज भी संतु में निराका शाकार अधिक लड़ाई चलता है तो यह जाने वाली है नहीं इसको जल्ब कहते है अब दोनों बाते कर रहे हैं मैं सही कह रहा हूं परन तो आप के पास कोई तरक नहीं है परन तो आप कहा दया तुम गलत हो भाई क्यों गलत हो मुझे बता बला बस आप गलत हो अमारे पास कुछ भी ने इसको वितर्ण कहते हैं, यह है वितर्ण, भाई तो मुझे गलत क्यों कह रहे हैं, कुछ भी हो आप गलत, जिसके पास अपना कोई तरक वितर्ण नहोगा, उसको वितर्ण कहते हैं, इसमें कभी कोई खल नहीं मिलता है, इस सिर्फ चत्राई है, परम तो जब वो परम सत्व को जानने के लिए बात जीत की जाएं, तो उसको वेध करो, वाद कहते हैं, यह वालवास की विभूती है, गुरुशिस के दितर्ण जो बात होती है, यह जैसे आजर्ण के बीचे संबाद है, यह संब्यक वाद है, तो अब दीन समझ में आए कौन से कौन से है, जलप, वाद वर संबाद, नहीं जंबाद है, वितंड़, अब जलप कया है, रोज जगड़ा करते हैं आपसमें, तुम ठीक नहीं पकाते हो, मैं ठीक पकाता हू अब मैं दो को मैंने इतना बनाया, मैंने इतना बनाया, कभी पूरा नहीं होना है, यह जंदर है, वे तुम अच्छा नहीं पकाते हैं, वे तुम अच्छा नहीं पकाते हैं, वे तुम पकाते हैं, वे तुम पकाते हैं, वे तुम पकाते हैं, वे तुम पकाते हैं, लेकिन वाद से निर्ने निकलता है, जलब से कोई निर्ने नहीं निकलता और विजम से तो जगड़ा ही होता है, तो ये तिन प्रकार गा, प्रावपाद जी लिखते है, तेको प्रावपाद ने पहले डाइन लिखिये, मार्तत्र, सीधा लिखा है कि यहां सर्ग मार्तत्र का सूच अ तो टोटल उमट्रिय रेलिमंट दिखाया ना, क्या दिखाया इसके लिए? समझ भौतिक्तत्व समझ भौतिक्तत्व क्या है? महत्तत्व जो समझ भौतिक्तत्व दिखाया यही महत्तत्व तो यह समझ भौतिक्तत्व आम दिखो जो कभी समझ में आएगा क्या है? नहीं ना? मातत्त्तो डिखोगे तो समझ में आएगे। तो ये मातत्तो हैं तो ये कौन करता है? साथि-सृष्टी प्रवपाजी गिते जिए तीन विष्णो का वर्णन पहरे ही कर दिया ये कारें तो तेर तीन करते हैं और संहार शंकर जी करते हैं और ब्रमाजी विसर्ग करते हैं, विसर्ग लिखाया है, नहीं, secondary creator लिखाया है, लिखना चाहिए सीधा शम्द विसर्ग, सही शम्द है, विसर्ग, ब्रमाजी विसर्ग करते हैं, विशेस शर्ग, दोनों में अंतर क्या है, दोनों में अंतर क्या है, अब देखो हमारे को यहां फीस्ट करना है, मैं फीस्ट करना है, मैं फीस्ट करना है, तो मैं बजा से दूड में लाके देता हूँ, चीनी में लाके देता हूँ, आटा में लाके देता हूँ, घी में लाके देता हूँ, सबजी में लाके देता हूँ, अब मैंने दे दिया कीचिन में अब गौर्भवान इसमें ने कचोरी बनाए या समोसा बनाए या चपाणी बनाए या पूरी बनाए तो जो मैं हमें क्या करता हूँ सामगरी देता हूँ यह सामगरी और बर्मा जी उससे बनाते है जो याशी लाग जूनिया अलग तो नाना ये नोगन प्रकार की संस्कृृती, आकर्ती, प्रकृती ये ब्रमा बना देगी। रगवान सल्फ मसाला देगी। सामान सारा हमान देखी। ऐसे तिके दो प्रकार का उन्टेक्ट होता है। ये इनके पास कांटेक्ट लेक है था सामान हमारा बनाओगे। तो ये वो क्या कर रहा है विसर्ग, और ये क्या कर रहा है सामान देने वाले सर्ग, ये मिठाई का सर्ग और विसर्ग हो गया है, हमारों जब पत्यार करते हैं, तो हम ऐसे सम्झात हैं में को, भगवान ने शरीर बनाने का सारा पत्सादा दे दे लिया ग्रमाजी को, और झीव और उसके करमों का पूरा जिठा दे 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 लिया, अब ब्रमाजी को रहा हैं का इसने क्या क्या तो उसने आये तो बड़ा देवता था, अच्छा बादी था, सबका बला करता था, पड़मादी के ये तो देवता बने के लाई गया, मसाला को ढालेगा अंदर ही अपृत्वी जनाकाश भायू और दवाएगा पटन, तो देवता बादां पे निकलाएगा, अब एक धीव को दाला, और उसका क्रम का चिठ्छा दाला, अंदर देखा देखा सबादे शामतम, मर्दूर निकरता था, कभी कहीं सेवास अब कुछ नहीं की, गज़ा बनना चाहिए, मसाला दालेगा और गज़ा लाएगा और गज़ा भाश, तो ब्र्मादी को कुछ नहीं कर गाएगा, इतना सब के लिए अगवादू उसको बसाला देते हैं, जीव उसका क्रम देते हैं, और गुर्मादी बस मशीन में डाजो और बार आएगा, ये है विसर्व, तो सर्व और विसर्व समझ में आ गया, अब प्रभुपाजी क्या लिखते हैं, अब प्रभुपाजी क्या प्रति निदी है, एक सुष्णी करता है ब्रह्मा और एक विष्णो जो उसका प्वालन करता है, और एक संगार जो शंकर करता है, ये भगवान के अवतार हैं गोणा, और ये भगवान के गोणा अवतार है, ये जागाज दे रहे, इसलिए भगवान की ये विमूतिया हैं जय है और हमारे प्रगटी के लिए फाथ से जुसता जैसे कि चार वेध्वीन की अंग है। अंग ही, चार वेधां, तो निखा पनदाए, नाम नहीं निखाए, उतनठा है, नुद resource, Veda उन इर जुट अंग होना सोु जक्ता है वेदों के सप्लीमेंट वेद अंग, सप्लीमेंट में का अंग, शब डोला चलिए छे वेद अंग, चार वेद, छे वेद अंग, वेदांद सूत्रा, फिर नियाय, लिखाए नियाय, फिर धर्वशास्तर प्रिंपॉरां, तो कुछ नाम प्रावपाजी ने यार भी है, वैसे चोडा विध्ला है हमारी, चोडा विध्या यह और चे और इसमें जोड़ alma विध्या कहते हैं, वह शे कौन सी है, मीपुरां यह ये सरु शास्तर तो इसी के अंतरगत्र भी पतंदिली योग नहीं है इसमें इसी पतंदिली का योग है, वो अलख शास्तर है, ऐसे चोडा आ प्रवपार नाना प्रकार की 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 ना तुट राजियाża जो ह मने का वो इसके अंतरगठाएगा ठीक है तो पढ़के यह पढ़ए है समझ में आ रहा है गैसे समझ में आ रहा है प्रभ७ापाजी ने जो आचारीयो की डीका को दिखा है अब प्रभ७ापाजी है यथा रूप भगोध मीटा को समझने के लिए ये लोग आचारियों की चीत्रा को देखना आवश्य होते हैं अब आउपाज देखते हैं जो तरक वितरक करते हैं उसमें बहुत से प्रकार है यह अपना पक्स को ही पृति करना चाहें उसको जल्द करते हैं जो दूसरे को कैवल हराना चाहे प्रस्तुत करें उसको बितर्द करते हैं आपक्स भीक हंद करते हैं यह वाद जो है यह कृष्णुस को भी बोलती है। तो आज क्या आपने ज्यादा सिखा चाउदा विद्यावुन के बारे में जानकाली हुई और तीन प्रकार के तरक भी तरक के विशे हैं। ठीक है ना? अब आगे पढ़ते हैं ते तीसी। अक्षाना मकारो अस्मी त्वन्द समाशिकस्यचाव। अहं वेवाक्षयकालो जाता अहं विश्वतो मुक्थम। अक्षाना मकारो अस्मी। अक्षरों में आओ। पहले हमने क्या पढ़ा रहा। अक्षरों में आओ। या अक्षरों में आओ। और द्वन्दु में, द्वन्दु में, में, द्वन्दम समाशिकस्यचाव। जहां एक्षब कहने का शैली हो दिये है। जैसे कहे प्रिष्ण अर्जन। रामकृष्ण। ये द्वन्द है। तो जहां कुछ शब्द जोड़े जाते हैं, उनमें भगवान की भूति है द्वन्द। तो द्वन्द ऐसे शब्द होते हैं, जो बिलकुर एक दूसरे से, ऐसे मिलते हैं, कहने में रस आता है। अब कोई कहने की शब्द जैसे बोलते हैं तो अच्छा लगता है। तो ये द्वन्द मैं हूँ। और जो सब का, सब एवाक्ष है कालवस्न। तो यहां पहले एक बार धवण ने कह दिया, मैं काल हूँ तो यह कुर सा काल है। सब का, प्रवय करने वाला में शंकर हूँ। ये काल शंकर का रूप। इसको शंकर का रूप एक आचारे ने माना है। और धाता हम विश्वत्यों मुख्ण। धाता का नहीं है। सृष्टी करने वाला हूँ। उसमें मैं विर्मा हूँ। विश्वत्यों मुख्ण। तो यहां कितनों के आए। अकार को समझ में आ गया, धौन भी समझ में आ गया। और जो काल है उसके लिए एक आचारे में कहा है। जो प्रदे के समझ में अमिनी निकलती है। वो मेरा स्वरू के। प्रदे वोई अमिनी करती है। जो शेष के मुख से निकलती है। और कौन प्रदे करता है, शक्तर जी खिरता है। जो जो फोड़नों आचारे में दो शब्ध लिखेंगे प्रगपाज लिखेंगे रिकारे में। और शिष्टी करता हूं में निसरग करना वालों में धाता रूँ, धाता आँवGreg विश्वत्वत्वनुख़स। महा काल में रुद्र हूँ जो सब का विनाश करता हूँ और विश्वतमुक ब्रह्मा में हूँ अकार कहले हूँ तो दिखा है श्रूति में दिखा है अकारो वई सरवा वाका सारे शब्दों में हो आएगा अकार शब्दों में आएगा यह आएक्रियो आर्मियक का श्लोक है तो और कुण से और कुण से शब्द है एक तो दूंद में हूँ तो और भी तो कोई होगे ना ऐए शब्द तो उनका नाम भी दिखाए समास कितने प्रकार के है यह बात चाह और यह समास कितने प्रकार के है क्या अब भी शब्दों का आपस में जोड़ना है समस्कित जो पढ़ते हैं खुर को मालब होगा समास कितने प्रकार के है एक दो तीन और चोथा यह बात तो आप sì आउव्य आव्य यह भावव अवे यह भाववach एक समास ना जोठत कुंष और तीसरा है बहूब बहु ब्रैली, बहु ब्रैली, यह ना, और यह इस नमास है, उन में मैं दोध हूँ, जिसके दोनु वदन बराबर लगती है, दोनु शब्दु का वदन, जैसे राम कृष्टा, ऐसे कहने से दोनु बराबर लगे, तो वो दोध मेरा विबूत ही है, और नास करने वालों में म मुख से निकलती है, फिर लिया के समय, यह उसका वडन करने है, बल दे जिद्या मुशंग, अब प्रभुपाजी क्या लिखते है, अकार, पहला शब्द संस्क्रिप में जो अ है, वो वेद के, शाहिद यह का पहला शब्द से, अ मतर्द अ में ही सब, अ से ही सब उचान होत करना की सब, और वेद शब्द पहलते हैं जिसमें दो दो शब्द होते हैं उसमें भगवान जैसे भगवान वदान दिया रम-कर्षण, यह दोन में है, रम-कर्षण्ड करद. इसको दोन मैं लोटा सप्टी सि कुछ सि अ क्या सिट्वास हुआ हाँ? मुश्तनुक्น कर रिखा, रिखा रिखे लोटा रोटी, रोटा रोटी, मोचा पोटी चोटा चोटी रोटा रोटी ये सब्सक्रमां से वरके है लोड़े जोडेया वरके ये पहरे किछने टे लिटाएं और मांहिं उर रोटे जो रामकृष्णा कौवपन नुदान किया, इस हमास पराबर के दुछब होते है। अब प्रभपाद ने काल के लिए दोनों का अचायों का अलग मतने कोई नाम नहीं दिया है। तो प्रभपाद में दोनों मेंसे नाम कोई नहीं दिया। परम्तु ये काल है संकर्शन और शंकर्दौनमुकार सूचव। तो ब्रह्मा धाता है चत्रमुकार। ये भगवान की विभूति है। मम्मा के बढ़ नहीं पाए हम सोच आज पूरा करने के क्या करें। कल पूरा करें। अभी हो रहे है , आप वोंठे को यह करें। श्र्भय तो पठते जाएं भगया। मिद्योसरवस्याम। भवयस्यभविष्यता। पहले नाइन कार्थ क्या हुआ जो सब कुछ छीन देने वालों में मिलती हूँ सब कुछ छीन देता है, सब कुछ नहीं लह जाता है, कुछ साथ नहीं जाता है मिलती हूँ सरवर्ष चाहां अगते हूँ तीन बार काल आ गया था एक दो काल तो पहले आ चुक है यह तीसरों काल है एक समय है जो सब चीजों को समय के साथ जीरण करके और थमापत करता है यह एक काल है एक काल है प्रलिय वाला काल और यह तीसरों काल है एक व्यक्ति मर्दा है तो उसका सब कुछ जाता है तो यह तीसरों काल है कि तीन विमूतियां काल किये एक उस्षी से दिखा जाता है और ये वह समझती वाले हैं और ये वैस्टी देखा हैं और गहराई में देखें तो ऐसे उभवायस्च्य भविष्यताम का मतलब जो सरीर में छेख परिवर्दन होते हैं उन में से मैं क्या हूं भविष्यताम जनम क्या लेका है गर शाहने क्या व्यास वालयों में है जनम हूं असल मैं तो सरीर में है जो सिछे परिवर्दन होने में उसमें मेरा विवव्य जनम है जनम मुरता होज़ हुए गड़ में कम शे कम खन्सते तो है लिए बाकि बूड़े ओने वी और बहुपर कोई हसता है तुम बच्टा रोता है और माँ कुछ होती आशे जनम के समय bij जनम के समय कभी बच्टा रोता है तो आशे कि मयों शुजफ होट तो यह जनम का यह वरण है, बाकि शेट इने हो रहे हैं, कीर्थी, श्री, वाक्व, चन्नारी, ना, स्मृति, मेधा, ध्रति, श्मा, यह शेपुन हैं, इसके दो अर्थ कभी करते हैं, एक तो यह सारे इस्त्री लिग है, यह गुन कोई भी बह intr मुर्ण कर सकता है, परंट ये बुर स्ट्री। noem HERE. कि वेदुस्टी से श्रीं नाम है , इसमें से خ्षिक पीर्थी भी है , शुम déjà ब्या कि जढ़ती भी ये के चमा फिर्थियों के कुत्री ये नाम है , इंद्या से बहुत सा तो धर्म के उपर जरने वालों में ये गुन आएंगी। तो ये गुन जो है ये इस तरी निंग है। और ये भगवान की विभूतिया हैं और नारी नाव। और इसी श्लॉप को देखके एक बहुत बड़े ब्राद समय रण में नेपाल में नारी निकाला जेखो भगवत कीता में नारी के छेपूर दिखने हैं पूर्जू के नहीं दिखने हैं। उसने ये श्लॉप कुदर बोला था। लेकि इसका अर्फ ये नहीं तो इसका अर्फ कल पढ़ेंगे। आज कठा को या ग्राम देते हैं आपका गोर्दम का समय होगी है।